Laptop for online classes in 2021 तो बात करते हैं सीधा number 4 की ज्यादा समय खराब नहीं करने वाला number 4 की बात करते हैं लेकिन number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्त होने वाले अगर आपने 4K भी ट्राइ करना है आप कर सकते हो अगर आपने gaming करने हैं high graphic भी अगर आप gaming करना चाहते हो आप normally easily कर सकोगे plus भी अगर आपको office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ते हो आपके लिभी best deal होने वाले अगर आपने offline आपके लिए बहुत अगड़े होने वाले प्लस अगर आपने क्रेटर काम करना प्रोग्रामिंग करने हैं कोडिंग करने हैं उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हैवी software भी यूज करना है आप easily normally कर सकोगे तो बात करते है इस दा नमबर फो की बात करें नमबर फो पर यार मैंने रखाया MI notebook horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी build quality प्लस इसका design वह बहुत ज़्यादा इसको suit करता है प्लस MI brand है प्लस अगर आपको काम ऐसा है कि आपको keyboard पर ज़्यादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है विकर्ज आपको trackpad और touchpad यह हुआ है वो बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके display quality बहुत अगड़ी है आपको HD plus web camera साथ में free of cost देखने को मिलेगा जो कि प्लस पर आ जाता अगर आपने online classes लगानी है आपके लिए प्लस मैं आपको बता जाता है जाता हो अगर आपने video acting करना है creator काम करना है जा developer काम करना है प्लस भी अगर आप gaming वारा भी करना जाते हो आप कर सकते हो because आपको graphic card की बात करूँ आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है मैं आपको main specification बदा देता हूँ थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह display की बातों को 14 inch full HD display मिल जाते है जो की anti-glate display और processor की बातों को I5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते है प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है graphic card की बात करूँ आपको Nvidia MX350 2GB देखने को मिल जाता है तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon की अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आजाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो अगर आपको कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलब सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए यह laptop बिलकुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा आप यह आगे बात करते है number 3 number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा Acer Spire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपका प्लेट 50,000 से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के बटर में मिल जाता है 45,000 के बटर में आपको specification पूरे loaded मिल जाते है बहुत अगड़े specification है मैं आपको बताते है तो हूँ सीधी बात करते है हम specification की तो यह डिस्पले की बातों को 40 इंच FHD Plus डिस्पले मिल जाती जो की iPress Panel डिस्पले प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो न तो इसको यार आदा गंटा 40 मिल ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data गरा ज्यादा transfer करते हो ग्राफिक काड की बात करूं आपको नवीड है जीफो MX350 देखने को मिलेगा उप्रेडी सेस्नों की बातों को विंटो टैम मिल जाती है बैंटरी लाइफ की बात करूं आपको एट आवस का बैंटरी लाइफ परवाइड कर देता है प्राइस की बातों को 45 अंच ल देखे 50,000 के बज़ेट तक ये लैप्टाफ देखने को मिल जाता है तो अगर आपने आफिस बर के लिए चाहिए स्टोडेंटों पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर प्रोग्रामिंग करने है कोई है वीडियो एटिंग करना चाहते हो या गेमिंग करना जाते हो आप इस फेक क पूछना जाते हो कमेंट कर सकते हैं मैं लिंक वगारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है अभी आगे बात करते हैं नमबर टू की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ नमबर टू एंड नमबर वान को दोनों को मैंने कमबाइन कर दिया विकस दोनों ही लैप कि लए ओका-फिपर के लिए चाहिए अगर आपको गेमिंग डिजाइन नहीं चाहिए तो इसर इस-पायर सैवं आपके लिए हो边 करता है अगर आपको ça याउफर आप जा सकते हो इससे निट्र फाइब के और वो बहुत जाता तग्रा लैप्टॉप है तो अगर आप गेमिंग करना जाते हो मैंने आपको बता दिया अगर आपको आपको भी बता दिया अभी बात करते हैं दोनों के में स्पैसिटिकेशन की थोड़ा से डीपली बात कर लेत आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको आपको 32GB दक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती है ग्राफिक कार की बातों को वो GTX 16504GB मिल जाता है उप्रेणी से इस्तर की बातों को विंटो टैम मिल जाते है प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिलेगा बैंटरी की बात करूं आपक पैनल डेस्पले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है आप वरसासर की बात करूं इसमें भी आपको AMD राजन फार्फ देखने को मिल जाती है अपको सिक्स आवस का बैंटरी बैक पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 57,000 के बजड़ में इस से देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको दोनों ही लैप्टॉप के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैप्टॉप बताएं उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो यह अगर आप एक्स्टा पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाहता हूं आपक अगर आपका बज़ट 50,000 से भी कम है तो एसर इस पार फाइब आपके लिए बैस्ट डिल हो सकता है इस प्राइज में इस सर बहुत तगड़ा भी अगर आपका बज़ट 30,000 होता ना तो मैं आपको लिनोवो लैप्टॉप के और जाने को कहता विकर उतने प्राइज में ल करने कोडिंग करने जगर आपने अज़ा क्रेटर काम करना ज़ा कोई भी लोड़ेड फाइल पर काम करना आप सब ही के लिए जो मैंने आपको लैप्टॉप बता है वह बहुत अगड़े होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्म अगर आपको मेर देल नाप्स वीडियो मैंने वीडिको साथ तेंक य।